हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, जय हिंद, नमस्कार। आप लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन वंदन है आपके अपने YouTube channel double A academy में। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं, आइए चलिए हम लोग अगले अलंकार की ओर पढ़ेंगे। कौन सा अलंकार? तो आज हम लोग पढ़ेंगे उत्प्रेक्षा अलंकार। कौन सा अलंकार पढ़ेंगे? उत्प्रेक्षा अलंकार। ठीक है, कल का यानी पिछली वीडियो में हमने आप लोगों को रूपक अलंकार दिया था। कौन सा अलंकार दिया था? रूपक अलंकार। ठीक है, चलिए आज पढ़ लेते हैं मेरे दोस्त, उस अलंकार का नाम है उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा अलंकार। चलिए मेरे दोस्त इसका अर्थ देख लेते हैं, इसकी परिभाषा देख लेंगे, इसका उदाहरण देख लेंगे। अर्थ, परिभाषा, उदाहरण। ठीक है, इसका क्या देखेंगे? अर्थ देखेंगे, परिभाषा देखेंगे, उदाहरण देखेंगे। चलिए मेरे दोस्त देखते हैं क्या अर्थ, इसका अर्थ यानी उत्प्रेक्षा का आशय या अर्थ क्या होता है। तो उत्प्रेक्षा का आशय या अर्थ जो होगा कहते हैं सद्भावना या भावना प्रकट करना। क्या करना? भावना प्रकट करना। क्या करना मेरे दोस्त? भावना प्रकट करना। किसका अर्थ? उत्प्रेक्षा का अर्थ। उत्प्रेक्षा का अर्थ क्या होगा? भावना प्रकट करना। और उत्प्रेक्षा का अर्थ क्या होगा? तो कल्पना। और उत्प्रेक्षा का अर्थ क्या होगा? भावना प्रकट करना या कल्पना करना। भावना प्रकट करना या कल्पना करना। ठीक है, चलिए इसका अर्थ देख लिए, इसकी परिभाषा देख लेते हैं। क्या देखेंगे? इसकी परिभाषा। चलिए देख लेते हैं। तो इसकी क्या देखेंगे मेरे दोस्त, यह तो आशय या अर्थ था। ठीक है, अब देख लेते हैं इसकी परिभाषा। क्या देखेंगे? परिभाषा देखेंगे। चलिए देख लेते हैं इसकी परिभाषा। इसकी परिभाषा क्या है? किस अलंकार की? उत्प्रेक्षा अलंकार। किस अलंकार की? उत्प्रेक्षा अलंकार। इसकी परिभाषा होगी कि जहां, इसकी परिभाषा होगी जहां उपमेय में, जहां उपमेय में उपमान की, जहां उपमेय में उपमान की संभावना जहां उपमेय में उपमान की संभावना व्यक्त की जाए या प्रकट की या प्रकट की जाए, वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। जहां उपमेय में उपमान की संभावना व्यक्त की जाए या प्रकट की जाए। कहां पर? तो किसी भी अलंकार में या किसी भी पंक्ति में। जहां का मतलब होगा किसी भी अलंकार में या किसी भी पंक्ति में। जहां का अर्थ क्या होगा? तो अर्थ होगा किसी भी अलंकार में, किसी भी अलंकार में, अलंकार या पंक्ति में या पद्य में, जहां किसी भी अलंकार में या पंक्ति में या पद्य में क्या व्यक्त किया जाए? संभावना व्यक्त की जाए मेरे दोस्त। क्या व्यक्त की जाए? संभावना व्यक्त की जाए। किसकी संभावना की जाए? उपमान की संभावना व्यक्त की जाए। किसकी संभावना? उपमान की संभावना व्यक्त की जाए। परंतु किसमें व्यक्त की जाए? उपमेय में। किसमें की जाए? उपमेय में। किसमें? उपमेय में। हमने बताया था उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द। तो उपमेय आशा करता हूं कि आपको मालूम होगा। हम बताए हैं कि जिसकी तुलना की जाए, जिसकी तुलना की जाए, जिसकी तुलना की जाए उपमेय, जिसकी तुलना की जाए वह क्या कहलाएगा? उपमेय कहलाएगा। जिसकी तुलना की जाए उपमेय। लेकिन उपमान है, उपमान का है जिससे तुलना की जाए, जिस वस्तु से तुलना की जाए। लेकिन यहां पर तुलना तो नहीं कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? संभावना व्यक्त कर रहे हैं कि वह हो सकेला। ठीक है, संभावना व्यक्त कर रहे हैं। ठीक है, तो देखिए आशय या अर्थ इसका क्या होगा? संभावना व्यक्त करना या कल्पना करना। संभावना व्यक्त करना या भावना व्यक्त करना या प्रकट करना या कल्पना करना। ठीक है, इसकी परिभाषा हमने बता दिया मेरे भैया का कि जहां उपमेय में उपमान की संभावना व्यक्त की जाए या प्रकट की जाए वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। जहां उपमेय में उपमान की संभावना व्यक्त की जाए या प्रकट की जाए वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। चलिए मेरे दोस्त अब इसके उदाहरण की ओर बढ़ते हैं। किधर बढ़ेंगे? उदाहरण की ओर बढ़ते हैं। चलिए देख लेते हैं, इसका बहुत उदाहरण बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, सब बता देंगे, एक एक पॉइंट बता देंगे। लेकिन इसमें नोट पॉइंट डालकर लिखना हो तो लिख लीजिएगा, या पहचान इसकी लिख लीजिएगा इस अलंकार की। इसकी पहचान देखेंगे क्या का है। चलिए देखते हैं इसकी पहचान का है, देख लीजिए इसकी पहचान क्या है मेरे दोस्त, इसको देखिए। इसकी पहचान है कि जिस अलंकार में या जिस पंक्ति में, जिस पंक्ति में मनु मानो, मनु मानो, मनहु जनहु, ठीक है, क्या क्या मिलेगा? मनु मानव, मनु मानव, मनव, मनहु मनहु, जनहु। देखिए मनु मा, मानव मनव मनहु, जनहु जनु जानो, यही सब मिलेगा। क्या मिलेगा? तो जो मिलेगा आपको बता दिए, जन जनहु मिलेगा, फिर जनु मिलेगा, जानव मिलेगा, ठीक है। तो देखिए जिस पंक्ति में मनु मानव मनव मनहु जनहु जनु जानव इत्यादि शब्द आते हैं, इत्यादि शब्द आते हैं आते हैं, वहां पर वहां पर वहां पर उत्प्रेक्षा उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। वहां पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। कहां पर? तो जिस भी पंक्ति में या जिस कहीं भी पंक्ति में या जिस अलंकार में क्या आएगा? मनु, मानव, मनव, मनहु, जनहु, जनु, जानो इत्यादि शब्द जिस पंक्ति में आते हैं या आएंगे या मिलेंगे या मिलते हैं, वहां पर कौन सा अलंकार होता है मेरे दोस्तों? वहां पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। वहां पर कौन सा अलंकार होता है? उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। चलिए अब हम लोग इसके उदाहरण की ओर बढ़ते हैं, इस अलंकार के उदाहरण की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, इसका उदाहरण देखते हैं, इस अलंकार का, इस अलंकार का उदाहरण देख लेते हैं। इस अलंकार के उदाहरण में मिलेगा क्या? साधारण सा उदाहरण, इसको पहले समझिए फिर इसके बाद बताएंगे। उसका मुख मानो चंद्रमा है, उसका मुख मानो चंद्रमा है। किसका मुख? तो किसी भी नायिका का मुख। किसका मुख? किसी भी नायिका का मुख। देखिए उसका मुख, किसका मुख? किसी भी नायिका का मुख क्या है? चंद्रमा है। चंद्रमा मेरे दोस्त यहाँ पर क्या है? उपमान है। क्या है? उपमान है। परंतु मुख यहाँ पर क्या है? उपमेय है। मुख यहाँ पर क्या है? उपमेय है। क्या है मेरे भैया? उपमेय है। अब देखिए हमने बताया कि जिस भी अलंकार में मनुमानो, मनो, जनो, जनहु, जनहु, जानो इत्यादि शब्द आएंगे वहां पर कौन सा अलंकार होगा? उत्प्रेक्षा अलंकार। लेकिन ये सब तो ठीक है, लेकिन हमने आपको परिभाषा क्या बताया कि जहां पर उपमेय में उपमान की क्या की जाए? संभावना की जाए। जहां पर उपमेय में, किसमें? उपमेय में, किसमें? उपमेय में उपमान की संभावना की जाए वहां पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो हमने बताया कि न भेद रहित आरोप किया गया मुख और चंद्रमा में, यदि मुख और चंद्रमा में भेद रहित आरोप होता तो वहां पर तो वहां पर रूपक अलंकार हो जाता, लेकिन भेद रहित आरोप नहीं है। दूसरा वाला, यदि मुख को चंद्रमा के समान बताया जाता तो उपमा अलंकार हो जाता, लेकिन न यहाँ पर अभेद रहित आरोप है, न मुख को चंद्रमा के समान बताया जा रहा है। ठीक है, डायरेक्ट मुख को चंद्रमा की संभावना मान ली गई है। देखिए उसका मुख मानो, माना ओकर मुहवा न कैसन भैया चंद्रमा, ओकर मुहवा कैसन चंद्रमा, गजब लगत रहिए। ठीक है, और जो जाले रास्तवा पर रोज आज तो एकदम संवरल रहिए, सजल रहिए कि ओकर मुहवा चंद्रमा मती लगत हल। ठीक है, तो वह बात है, उसका मुख मानो चंद्रमा है, उसका मुख मानो का है चंद्रमा है। ठीक है, चलिए, मुख क्या है? उपमेय। मुख का है उपमेय। चंद्रमा क्या है? उपमान। मानो क्या है? मानो साधारण धर्म। क्या है? साधारण धर्म। ठीक है, अरे सॉरी, मानो क्या है तो वाचक शब्द। क्या है? वाचक शब्द है। मानो का है वाचक शब्द। आपको आशा करता हूं कि यह समझ में आया होगा। अगला उदाहरण आप लोगों को देने का काम करता हूं। ठीक है, अगला उदाहरण देखिए, चलिए अगला उदाहरण छोटा सा है। अगला उदाहरण मिलेगा मेरे दोस्त, चित्रकूट, चित्रकूट जनु अचल अहेरी, चित्रकूट जनु अचल अहेरी। ठीक है, जनु जानो आ गया, ऐसे तो पता चल गया यहाँ पर कौन सा अलंकार है, यहाँ पर अलंकार है उत्प्रेक्षा। लेकिन परिभाषा के हिसाब से देखिए, चित्रकूट जनु अचल अहेरी, अचल अहेरी जो है चित्रकूट शब्दवा उपमेय है, चित्रकूट जो शब्द उपमेय है इसमें अहेरी का है उपमान है, का है उपमान, अहेरी का है उपमान है। ठीक है, आगे देखिए जनु का है, जनु वाचक शब्द है, जनु का है वाचक शब्द। जनु नामक वाचक शब्द से, जनु नामक वाचक शब्द से उपमेय में उपमान की का बताई गई है संभावना। चित्रकूट को अहेरी बताया गया है, चित्रकूट में अहेरी की संभावना की गई है। क्या की गई है? चित्रकूट में मेरे दोस्त अहेरी की संभावना की गई है। चित्रकूट में किसकी संभावना की गई है? अहेरी की। देखिए चित्रकूट जनु अचल अहेरी, चित्रकूट में अहेरी की संभावना की गई है, इस कारण उपमेय में उपमान की संभावना की गई है। किस शब्द से? जनु शब्द से। किस शब्द से? जनु। इस कारण यहाँ पर कौन सा अलंकार? इस कारण यहाँ पर कौन सा अलंकार? तो आपको मिलेगा यहाँ पर कौन सा अलंकार? उत्प्रेक्षा अलंकार। चलिए अगला आपको देते हैं, अगला उदाहरण पद्मावत का है। पद्मावत पढ़े होंगे, उसमें का है, मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है, उनका है। चलिए देखते हैं अगला उदाहरण आपको मिलेगा क्या मिलेगा? पीयू सो कहियो, कहियो खाली बस, संदेशड़ा, पीयू सो कहियो संदेशड़ा, हे भौरा हे काग, हे काग, पीयू सो कहियो संदेशड़ा हे भौरा हे काग, ताही बिरहिन जरी मुई, जरी मुई, ओहिक ओहिक धुआं मोहि लाग। मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है पद्मावत। किससे? भौरा से और एक कौवे से, भौरा से और काग से संदेश पहुंचाने के लिए आग्रह कर रही है, कर रही है कि जाइए हमारे प्रेमी के पास और हमारे संदेश को लेकर जाइए और उनसे क्या करिए, कहिए। तो देखिए यहाँ पर आपको शब्द मिलेगा क्या? तो आपको न मनु मिला, न मानव, न जनु, न जानो, इस शब्द नहीं मिला है। ठीक है, जब शब्द नहीं मिला है तो यहाँ पर उपमान में, उपमेय में उपमान का अभेद रहित आरोप कहाँ पर है उसको देखेंगे। तो पहले अर्थ समझिए। पीयू सो कहियो मतलब मेरे प्रियतम से कहिएगा, मेरे प्रियतम से कहियो का मतलब कहिएगा, संदेशड़ा मतलब मेरे संदेश को, हे भौरा हे काग मतलब हे भौरा और हे कौआ, मेरे पति से, मेरे पति से का कहिएगा, संदेश कहिएगा। किसकी है? तो यह रचना है मलिक मोहम्मद जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है। उस रचना का नाम क्या है मेरे दोस्त? पद्मावत। रचना का नाम क्या है? पद्मावत। ठीक है। आ खंड कौन सा है? तो नागमती वियोग वर्णन, नागमती वियोग वर्णन, इसी खंड से यह पंक्ति ली गई है। ठीक है। पीयू सो कहियो संदेशड़ा हे भौरा हे काग, पीयू सो कहियो संदेशड़ा मतलब मेरे प्रेमी या मेरे प्रिय या मेरे पति से कहिएगा मेरा संदेश हे भौरा हे काग, हे भौरा हे काग। ताई बिरहीन जरी मुई, मतलब तोर जवन प्रेमी है यानी पत्नी है वो तोरे बिरह में जर के मर गई है, जर के का हो गई है? मरत है। और ओसे निकलत का धुआं, ओही का मतलब उसी का, तुम्हारे बिरहणी का, तुम्हारे बिरहणी का क्या धुआं, मोही मतलब मुझे, लाग मतलब लग गया है। मतलब धुआं क्या है यहाँ पर? धुआं क्या है मेरे दोस्त? उपमान है। धुआं का है उपमान, धुआं का है उपमान है। अब देखिए किसको लगा है? भौरा को और कौआ को, भौरा को और काग को। भौरा और काग यहाँ पर क्या है? तो भौरा और काग यहाँ पर उपमेय है। क्या है? उपमेय है। कैसे उपमेय है? तो देखिए भौरा भी काला है और कौवा भी का है? काला है। और यह जो धुआं निकला है यह धुआं भी कैसा है? काला है। तो इसमें अपनी प्रेमी वह जो नागमती है कह रही है कि पीयूषो कहियो संदेशड़ा हे भौरा हे काग, ताही बिरहिन जरी मोही ओही के धुआं मोही लाग। मतलब मेरे प्रेमी से हे कौआ और हे भौरा, हे कौआ और हे भौरे, मेरे प्रेमी से जाना और संदेश देना, मेरे प्रेमी से जाना और संदेश देना कि ताई बिरहिन जरी मोही, मतलब जोन आपकी जो बिरहणी है नागमती वह जर कर का हो गई है, मर गई है, और उससे का निकल रहा है? धुआं निकल रहा है, और उस धुएं से लगने के कारण हम लोग का हो गए हैं? काले हो गए हैं। तो धुआं के लगने के कारण भौरा और कौवा को काला होने की, कैसा होने की? काला होने की का है संभावना है। का है संभावना है। का है मेरे दोस्त? संभावना है। इस कारण यहाँ पर कौन सा अलंकार है? तो इस कारण यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार। कोई दिक्कत हो गया? आशा करता हूं समझ में आया होगा। अगला उदाहरण देता हूं आप लोगों को। चलिए अगला उदाहरण क्या है उसको भी देख लेते हैं। अगला उदाहरण अगला उदाहरण आप लोगों को क्या मिलेगा मेरे दोस्त, तो उसका देख लेते हैं। रहीम दास की रचना का नाम सुने होंगे, रहीम दास का उदाहरण है, उसको देख लेते हैं। रहीम दास का उदाहरण का है कि रहीमन पुतली श्याम की, रहीमन पुतली श्याम की, रहीमन पुतली श्याम की मनहु जलज मधुकर लसय, मनहु जलज मधुकर लसय, रहीमन पुतली श्याम की मनहु जलज मधुकर लसय। इसको देख लेते हैं। इसका देखिए यहाँ पर आपको मनहु शब्द मिला है, ठीक है, वाचक शब्द है। कैसा शब्द है? वाचक शब्द। जब मनहु शब्द मिल गया तो आसानी से उत्प्रेक्षा अलंकार का करिएगा, खोज लीजिएगा। लेकिन इसमें बताने का प्रयास करते हैं कि श्याम मतलब भगवान श्री कृष्ण की पुतली मतलब का पुतलियां, आंख की पुतलियां। श्याम की पुतली, मनहु मतलब मानिए, जलज मतलब कमल के, और कमल पर जो भौरा लिपटा होता है, मधुकर माने भौरा, कमल पर जो भौरा लिपटा है ना, श्याम के आंख की पुतली उसी के का है, उसी की संभावना की जा रही है। श्याम के आंख की पुतली जो है मधुकर यानी भौरा जो है कमल पर लिपटा हुआ है, यानी कमल पर लिपटे हुए भौरे से किसकी, श्याम भगवान श्री कृष्ण के पुतली की संभावना की जा रही है। यहाँ पर देखिए श्याम की जो पुतली है यह क्या बनी है, उपमेय बनी है। क्या बनी है? उपमेय बनी है। परंतु हाई जो जलज मधुकर भौरा पर लिपटा हुआ जो अरे कमल पर लिपटा हुआ जो भौरा है वह क्या बना है, यहाँ पर उपमान बना है। क्या बना है? उपमान। तो कमल पर लिपटा हुआ भौरा क्या कहाँ पर लिपटेगा? पंखुड़ी पर लिपटेगा। कहाँ पर? पंखुड़ी पर। तो कमल की जो पंखुड़ी है उस पंखुड़ी में श्याम के पुतली की यानी भगवान श्री कृष्ण के पुतली की क्या की गई है, संभावना की गई है। ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा? तो यहाँ पर मेरे दोस्त कौन सा अलंकार होगा? उत्प्रेक्षा अलंकार। कैसे? तो पहला वाला मनहुवाचक शब्द मिल गया है। कौन सा शब्द मिला है? मनहुवाचक शब्द मिल गया, उसके कारण दूसरा वाला हमने बता दिया कि उपमेय में किसकी संभावना है, उपमान की संभावना। उपमेय में किसकी संभावना है, उपमान की। इस कारण यहाँ पर कौन सा अलंकार हो रहा है, उत्प्रेक्षा अलंकार हो रहा है। ठीक है, चलिए अगला उदाहरण देखेंगे। या तो इस वाले को बताइए समझ में आ गया? ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। बहुत उदाहरण बता दिए हैं। मनु मानो जनु जानो, मनहु जनहु शब्द जहां पर मिलेगा वहां पर उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, या जहां पर उपमेय में उपमान की संभावना की जाएगी वहां पर कौन सा अलंकार होगा, तो वहां पर उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। चलिए मेरे दोस्त, जाते जाते आप लोगों के लिए धन्यवाद। आशा करता हूं कि यह क्लास आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो आज के लिए जाने की आज्ञा दीजिए, मिलेंगे अगले दिन, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद मेरे दोस्तों।